टिकट हमने ले लिया है दोस्तों, जो कि चालीस रुपये का है। तो यहाँ देखेंगे तो आपको दो बाघ दिखाई देगा, एक बड़े के अंदर एक बाहर है। तो काफ़ी बड़ा है ये देखिए, बब्बर शेर जिसको बोलते हैं, बब्बर शेर भी आपको देखने को यहाँ मिल जाएगा।
तो पीकॉक देखने को मिल रहा है जो कि अभी डांसिंग कर रहा है, क्योंकि अभी बादल छाया हुआ है, मौसम भी।
तो ब्लैक होता है जो कि वहाँ पे इंडियन भालू जो कि अक्सर हम लोग देखते रहते हैं, बाहर भी मदारी वाले लेके घूमता है। लेकिन ये जो हिमालय का भालू है ये देखने में काफ़ी अलग है, काफ़ी ज़्यादा अलग है। सुविधा पड़ेगा, ईजी तरीका मैंने आपको बता दिया आने का। इससे अगर आप आते हैं तो आप आराम से आ सकते हैं, कोई भी आपको दिक्कत नहीं होगा, किसी से पूछने की ज़रूरत नहीं है। सब देख रहा हूँ, फर्स्ट टाइम मैं देख रहा हूँ ब्लैक लेपर्ड, जो कि बहुत ही खतरनाक टाइप का दिख रहा है, बहुत ही।
दोस्तों अभी मैं जा रहा हूँ रांची जू, जिसके लिए मैंने बस लिया है, उसके बाद मैंने ऑटो लिया, उसके बाद मैं पहुँच चुका हूँ रांची जू के ठीक बाहर। ये देखिए ये बाहर का गेट है। तो चलिए इसके अंदर चलते हैं और पूरा डिटेल्स आपको वीडियो में देते हैं।
दोस्तों इस वक्त मैं आ चुका हूँ जू के अंदर और ये देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है welcome. इसके आगे जैसे ही बढ़ेंगे तो यहाँ पे कार का पार्किंग, इस साइड में क्या कार का पार्किंग मिलेगा, ये कार और जीप का पार्किंग है। और इस साइड में जो है टू व्हीलर का पार्किंग है। पार्किंग चार्ज मैं आपको दिखा देता हूँ। कार का जो पार्किंग चार्ज है चालीस रुपये और पचास रुपये है, और बाइक का जो पार्किंग चार्ज है वो दस रुपये और बीस रुपये है। ये पूरा एरिया पार्किंग का है। और यहाँ से आप अंदर आ जाइए तो अंदर क्या क्या चीज़ है वो मैं आपको एक बार थोड़ा सा दिखा देता हूँ। अंदर जो आपको सुविधा मिलेगी वो है पेयजल, शौचालय, प्राथमिक उपचार, व्हील चेयर, विश्राम शेड और कूड़ेदान। ये जो है इसमें अंदर में है, कैंटीन है, बोटिंग है, बस है, वाहन पार्किंग, ये सारा कुछ जो है ये जू में दिया गया है। bhagwan birsa jaivik udhyan में आपका स्वागत यहाँ पे लिखा हुआ है। दोस्तों मैं आ चुका हूँ पार्क में और ये देख लीजिए ये पूरा पार्किंग मैंने आपको दिखाया। इसके बाद चलेंगे अभी अंदर और अंदर का मैं फिर आपको दिखाता हूँ। पार्किंग के बाद टिकट काउंटर वगैरह, टिकट काउंटर कहाँ पे है, और दस रुपये जो है बाइक का पार्किंग है।
आपके पास अगर सामान है तो यहाँ पे आप जमा कर दें, यहाँ पे जमा करके फिर आप अंदर टिकट लेकर के वहाँ से जा सकते हैं। चलिए मैं अपना सामान यहाँ रख देता हूँ।
आप अपना सामान दोस्तों यहाँ पे रख सकते हैं। सामान रखने का यहाँ पे दिया हुआ है, दस रुपये लगेगा प्रति बैग। और वहाँ पर टिकट काउंटर, तो टिकट काउंटर का टिकट का जो प्राइस है वो चालीस रुपये है। तो चालीस रुपये का टिकट लेकर के अभी हम चलेंगे। तो मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ से एक टिकट, एक टिकट
लेडीज है उधर, दिखाना होगा का आदमी दिखाना होगा।
टिकट हमने ले लिया है दोस्तों, जो कि चालीस रुपये का है। अब अब अंदर जाने वाले हैं। तो ये देखिए यहाँ से एंट्री गेट, और आज संडे का दिन है तो थोड़ा सा भीड़ भी बढ़ने वाला है। तो चलिए चलते हैं अंदर और अंदर का मैं आपको दिखा देता हूँ अच्छा जू है या कैसा है, मैं आपको अंदर जा कर के फिर बताऊंगा। और पार्किंग जो है काफ़ी बड़ा है, पार्किंग में आप आराम से लगा सकते हैं बाइक वगैरह। और प्रवेश द्वार यहाँ से लिखा है तो यहाँ से भी एंट्री करेंगे।
यहीं से आपको एंट्री करना है, वहाँ पे भी टिकट काउंटर है और इस साइड भी टिकट काउंटर यहाँ पे देखिए यहाँ पे है। और यहाँ प्लास्टिक का जो सामान आपको नहीं ले जाना है, बोतल वगैरह आपको नहीं ले जाना। पानी पीना है तो अंदर में है पानी पीने का, वो आपको मिल जाएगा। बिना टिकट का एंट्री नहीं करना, वो सारा कुछ यहाँ लिखा हुआ है। और यहाँ से भी हम लोग एंट्री करेंगे और एंट्री करके मैं आपको फिर अंदर का दिखाता हूँ।
काम करके दिया था। ए भाई, तो हम जितना है सब वही लोग को ना दे दिए, हम तो अपने पास रखे नहीं ना।
टिकट लेने के बाद आपका एंट्री हो जाता है। उसके बाद आप इधर से आ जाइए सीधे, और यहाँ पे आपको जो है डायरेक्शन लिखा हुआ मिल जाएगा। यहाँ लिखा हुआ इधर से जाने के लिए, तो इस साइड से आप चले जाएँ। और बैटरी वाहन के लिए आप अगर बैटरी वाहन लेना चाहते हैं तो उस साइड आपको जाना पड़ेगा। तो चलिए हम लोग पैदल ही चलेंगे और इस साइड चलेंगे। एंट्री हमारा हो चुका है दोस्तों। और देखिए यहाँ पे आपको बोर्ड मिल जाएगा, इस साइड से जाने के लिए बोला गया, तो इस साइड अभी हम लोग चलते हैं और आगे चल करके फिर मैं आपको दिखाता हूँ कि अंदर कौन कौन सा जीव है, वो सारा कुछ अभी हम लोग देखेंगे एक एक करके। और सामने जैसे ही आप घुसेंगे तो घुसते के साथ जो मुझे सबसे पहले दिखाई दिया है वो है कॉकटेल। तो कॉकटेल मैं आपको दिखा दूंगा। अभी बैक कैमरा में चालू कर देता हूँ ताकि आप यहाँ पे देखिए दोस्तों कॉकटेल है। कॉकटेल का ये केज है और ग्लास लगा हुआ है। वहाँ देखिए एक कॉकटेल वहाँ बैठा है और दो वहाँ बैठे हैं और एक दो वहाँ पे भी बैठे हैं, आपको दिखाई दे रहा होगा। और अंदर में बहुत सारे ढेर सारे हैं। ये कांच के कारण थोड़ा रिफ्लेक्शन आ रहा है, कम से कम दस से बारह जो है यहाँ पे है। और अंदर जो है अंदर भी बैठे हैं कुछ। नेक्स्ट मैं आपको दिखाता हूँ। नेक्स्ट है मुनिया बर्ड। ये देखिए इसके अंदर एक है, यहाँ से आपको दिखाई देगा। वो देखिए उड़ गया है थोड़ा सा ऊपर। मैं आगे चलता हूँ।
ऊपर में बैठा लगे।
यहाँ पर डव डव देखने को मिल रहा है, डव बर्ड। इसके बाद यहाँ पे छोटा सा जो बर्ड है फिंच, यहाँ पे देखिए जेबरा फिंच, छोटा सा एवेरी बनाया गया है जेबरा फिंच। यहाँ पे वाइट और ये दिखाई देगा आपको, ज़्यादा नहीं है। और इधर आगे बढ़ते हैं, लोरी रखा हुआ है, लोरी, रेड लॉरी है यहाँ। यहाँ पे रेड लोरी है, ये देखिए रेड लोरी। और इससे पहले मैंने आपको दिखाया दोस्तों जेबरा फिंच, ये देखिए। और यहाँ जेबरा फिंच बैठा हुआ है एक छोटा सा, यहाँ पे देख सकते हैं आप, वो देखिए अंदर चला गया। नीचे छोटा सा केज बनाया गया है, दो छोटा छोटा केज है। इसके बाद आगे चलेंगे।
यहाँ पे दोस्तों पीकॉक देखने को मिल रहा है जो कि अभी डांसिंग कर रहा है, क्योंकि अभी बादल छाया हुआ है, मौसम भी जो है पूरा बरसात वाला है। तो उस तरह से ही सारा जो मोर है वो सारा का सारा यहाँ पर डांसिंग पोजीशन में था। चार से पाँच मैंने मोर देखा जो कि सामने था, बाकी जो पीछे था वो मैं नहीं देख पाया। तो ये सामने जो मोर है ये आप देख लीजिए, बहुत ही अच्छा पोजीशन में था, तो तभी मैंने इसका वीडियो बना लिया।
यहाँ पे एक बहुत बड़ा सा फेंसिंग बनाया गया है जिसके अंदर काला हंस, स्वान और मोर है, जो कि मोर अभी सभी मोर जो है, क्योंकि बारिश का मौसम है तो सभी मोर जो अभी डांसिंग मोड में है। वहाँ पे आप देख सकते हैं, वहाँ भी एक मोर डांस कर रहा है, एक मोर यहाँ पे डांस कर रहा है और एक मोर वहाँ पे डांस कर रहा है। ये दोनों मोर थोड़ा छोटा है और लेकिन वहाँ का जो मोर है आप देखिए बहुत ही बड़ा मोर है। ये मैं थोड़ा सा जूम करके आपको दिखा देता हूँ। मोर के बाद जो है इस साइड में ईमो रखा गया है और इस साइड बर्ड्स है। तो बर्ड्स मैं पहले आपको दिखाता हूँ, उसके बाद ईमो वाले साइड चलेंगे। तो जो जो बोर्ड लगा है यहाँ पे सारे बर्ड्स हैं और मैं आपको सामने से भी दिखा देता हूँ कुछ बर्ड्स अगर दिखाई दे तो। इस पर लिखा है अफ्रीकन ग्रे, लेकिन अभी इसमें अफ्रीकन ग्रे नहीं दिखाई दे रहा है। रेड ब्रेस्टेड यहाँ पे, इसमें भी हाँ इसके अंदर है। यहाँ पे नॉर्मल देसी पैरोट देखिए आपको देखने को मिलेगा दोस्तों, ये देखिए। और इसके अंदर रेड ब्रेस्टेड जो है वो भी है, लेकिन जाली के कारण कैमरे में ठीक से नहीं आ रहा, लेकिन अंदर में है, आप सामने से आएंगे तो आप देख पाएंगे। इसमें लव बर्ड और बजरीगार लिखा हुआ है, तो यहाँ देखिए बजरी रखा गया है इसमें। ईमो है दोस्तों, ईमो, ये देखिए बहुत सारे ईमो यहाँ पे है। एक सामने भी है यहाँ पे है, मैं आपको दिखा देता हूँ। एक वहाँ पे चल रहा है, एक यहाँ, एक वहाँ। उस साइड में चार पाँच है और इस साइड भी चार पाँच है। दस बारह की संख्या में इनको रखा गया है, अच्छे खासे क्वांटिटी में रखा गया है। ये वीडियो हो सकता है दोस्तों थोड़ा लंबा हो, लेकिन मैं इसमें आपको कंप्लीट दिखाऊंगा, पूरा कंप्लीट यानी कि पूरा कंप्लीट जू दिखलाने वाला हूँ। हर एक जो इसमें एनिमल्स बर्ड्स वगैरह रखे हुए सारे को मैं कोशिश करूंगा नज़दीक से आपको दिखाने का। इसमें ब्लैक स्वान भी है, ब्लैक स्वान मैं आपको कोशिश करता हूँ थोड़ा दिखाने का। यहाँ देखिए काला हंस जिसको बोलते हैं, इसमें वाइट और ब्लैक दोनों कलर का हंस है। इसके अंदर सिल्वर तीतर है, वो देखिए सामने आपको दिखाई देगा सिल्वर तीतर। इसमें दोस्तों हॉर्नबिल को रखा गया है, यहाँ पे देखिए एक पीस दिखाई दे रहा है, बस इसमें एक ही है। अभी मैंने पीछे वहाँ से एंट्री किया है, उसके बाद इस साइड से मैंने बर्ड्स वगैरह देखा, यहाँ पे ईमू वगैरह है। इस साइड में जो है हमारा पिकॉक है। और अब आगे बढ़ेंगे और आगे बढ़ के देखेंगे तो यहाँ पे देखिए जू का मैपिंग भी दिया गया है। और धीरे धीरे आगे चलेंगे और आगे जो है यहाँ पे देखते हैं, दिखाता हूँ मैं आपको। ईमू जो है यहाँ पे बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में है, ये देखिए।
यहाँ पे आपको एक बड़ा सा उल्लू देखने को मिलेगा जो कि अंदर बैठा है। उसके अंदर मैं थोड़ा जूम करता हूँ, कोशिश करता हूँ आपको शायद दिखाई दे। इसके अंदर उल्लू है, पता नहीं चल पा रहा है क्योंकि बहुत ही अंदर बैठा है, हल्का हल्का दिखाई दे रहा है। इसमें बटेर रखा गया है जो कि नीचे छोटे छोटे बटेर जो हैं वो चल रहे हैं। ये देखिए साउंड भी कर रहे हैं।
को दिखता भी आया नहीं भाई। हाँ ना भाई, कैसा है ड्रम, क्या इतना चपटा सिर है। क्या खाना खाती
पहाड़ी मैना इसके अंदर है दोस्तों, देखिए दो तीन पीस है, साउंड भी कर रहा है और एक बॉक्स के अंदर बैठा है। ये देखिए उड़ गया, उड़ के आ गया इस साइड। ये देखिए यहाँ पे बैठ गया सामने। यहाँ आपको दिखाई देगा थोड़ा सा, क्योंकि जाली बहुत बारीक लगा हुआ है, बहुत क्लियर नहीं दिखाई दे पाएगा। यहाँ पे एक बहुत ही बड़ा सा शुतुरमुर्ग जो है कि दिखाई देगा। ये देखिए काफ़ी विशाल और बड़ा।
सब मुद्दा तो है बोल
अरे वाला है वाला ऊपरे वाला नहीं, और दे नीचे वाला।
सुनहरा तीतर इसके अंदर है, वहाँ पीछे बैठा हुआ है काफ़ी दूर में। और जो भी चीज़ रखा गया है, जो भी नाम दिया गया वो सारा बर्ड्स है, ऐसा नहीं कि सिर्फ नाम दे दिया गया और अंदर नहीं है। यहाँ पे दोस्तों अंदर में चील है और इस साइड में देखेंगे तो आप यहाँ पे उल्लू भी है। चील में हमने देख लिया, चील को देख के अब आगे बढ़ते हैं। ये देखिए बहुत सारा चील है और बहुत ही बड़ा बड़ा है और काफ़ी हेल्दी है सभी चील को। ये देखिए यहाँ सामने से मैं आपको दिखा देता हूँ। गरुड़ देखिए दोस्तों यहाँ पे है।
देखो ना लिखल होगा बेटी, तुम हमसे पूछती है का चीज है, हम तो इतना पहचान गरुड़ है गरुड़।
गरुड़।
दोस्तों मैं अभी आ चुका हूँ बाघ के पास। तो यहाँ देखेंगे तो आपको दो बाघ दिखाई देगा, एक बड़े के अंदर एक बाहर है, तो दोनों को ही देख पा रहा हूँ मैं। और काफ़ी सामने से आप देख सकते हैं इंडियन बाघ जो है। बैक कैमरा से मैं आपको दिखा देता हूँ ताकि आपको क्लियर से समझ में आए। यहाँ पे देखेंगे तो आप दो बाघ है और उस साइड भी एवेरी है, उस साइड भी अभी चलेंगे। यहाँ एक बहुत ही सुंदर सा लेपर्ड गार्डन बनाया गया है और जहाँ पे फ्लावर जो है बहुत सारा फ्लावर आपको देखने को मिलेगा। और इस दो साइड जाली है, तो चलिए देखते हैं जाली के अंदर क्या है। हो सकता है लेपर्ड का जाली या फिर ये तो बंद किया गया, तेंदुआ है उसके अंदर।
ब्लैक लेपर्ड भी आप यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, एक तो चीता है और दूसरा ब्लैक लेपर्ड, बहुत ही खतरनाक टाइप का दिख रहा है। ये देखिए आ रहा है इसी साइड।
और एक लेपर्ड वहाँ पे घूम रहा है, आप देखेंगे। और ब्लैक लेपर्ड यहाँ पे मैं पहली बार देख रहा हूँ, फर्स्ट टाइम मैं देख रहा हूँ ब्लैक लेपर्ड, जो कि बहुत ही खतरनाक टाइप का दिख रहा है, बहुत ही ज़बरदस्त।
यहाँ पे दोस्तों एक लेपर्ड है जो कि नॉर्मल लेपर्ड है और दूसरा जो लेपर्ड है वो ब्लैक लेपर्ड है। ब्लैक लेपर्ड में भी आपको दिखा देता हूँ, जो कि अभी थोड़ा पीछे चला गया, अभी आगे आएगा तो मैं दिखाता हूँ। और इसमें क्या है कि ये खाली है, ये वाला पूरा अभी खाली है, नहीं एक है, एक लेपर्ड इसमें भी है, वहाँ पीछे आपको दिखाई देगा, सबसे पीछे बैठा है। और बहुत ही अच्छा बनाया गया है, बहुत ही बड़ा सा है लेपर्ड एरिया जो है। यहाँ आपको दोस्तों देखने मिलेगा लेपर्ड कैट, यानी कि चीता बिल्ली इसको बोलते हैं। चीते की तरह दिखता है, एक यहाँ छोटा सा और एक बड़ा सा है वहाँ, वहाँ पे दो है। आप देखें, यहाँ से मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। वहाँ पे आप देखेंगे तो दो पीस है।
ये सब जंगली बिल्ली है दोस्तों, ये देखिए।
थोड़ा सा आगे बढ़ने पर आपको लायन, नौकायान, हाथी और सांप घर आगे मिलेगा। तो अब हम आगे बढ़ेंगे। अभी मैं इस साइड से घूम करके आया हूँ, पूरा लंबा डिस्टेंस है। तो कैसे मैं यहाँ तक आया, क्या क्या देखने को मिला, ये मैं आपको बताता हूँ, फिर आगे मैं बढ़ता हूँ। दोस्तों आज मैं हूँ रांची के चिड़ियाघर में, जो कि बहुत ही अच्छा चिड़ियाघर है। अभी मैंने आधा घूम लिया है, उसके बाद मैं आपको बता रहा हूँ। आधा घूमने के बाद यहाँ पे बर्ड्स आपको देखने को मिल जाएगा, लायन टाइगर टाइप का देखने को मिल जाएगा, एलिफेंट देखने को मिल जाएगा, फिश देखने को मिल जाएगा और स्नेक देखने को मिल जाएगा। तो सबसे पहले कि यहाँ आना कैसे है, आना के लिए आने के लिए आप सबसे पहले या तो आप रांची का रेलवे स्टेशन उतर जाएँ, रांची का रेलवे स्टेशन उतर के आप कांटा टोली आ जाएँ, या तो आपको बस से अगर आप आते हैं तो बस आपको डायरेक्ट कांटा टोली लेकर के आएगा। तो कांटा टोली आने के बाद या तो रेलवे स्टेशन से आप कांटा टोली आ जाएँ या फिर डायरेक्ट बस से आ रहे हैं तो बस से कांटा टोली आ जाएँ। कांटा टोली आने के बाद आपको क्या करना है, वहाँ से आपको ऑटो लेना है। ऑटो वाला आपसे लेगा तीस रुपये। ऑटो से आपको जो है बूटी मोड़ उतरना है। बूटी मोड़ आप नोट कर लीजिए, बूटी मोड़ आप उतरेंगे तो थर्टी रुपीज़ आपका लगेगा। और बूटी मोड़ के बाद जो दोस्तों आपको आना है ओरमांझी, ओरमांझी बोलना है जू, ओरमांझी जू जाना है। तो ओरमांझी में ये पड़ता है, जो जू है ये ओरमांझी में पड़ता है। तो रेलवे स्टेशन से कांटा टोली आने का थर्टी रुपीज़, कांटा टोली से फिर आपको बूटी मोड़ आने का थर्टी रुपीज़ और ओरमांझी आने के लिए फिर से थर्टी रुपीज़, यानी कि नब्बे रुपये रेलवे स्टेशन से। और बस स्टैंड से आ रहे हैं जो कि खादगड़ा बस बस स्टैंड है, खादगड़ा बस स्टैंड से आप अगर आते हैं तो वहाँ से आपको सिक्सटी रुपीज़ लगेगा। वहाँ से आपको आना है बूटी मोड़, बूटी मोड़ से ओरमांझी। फिर रिटर्न भी आपको जाना है तो इसी तरह से आप जा सकते हैं। यहाँ पे आने का जो सबसे अच्छा समय है वो है ठंडे का समय में, यानी कि आप जुलाई, जून जुलाई से जब बारिश स्टार्ट हो जाता है, थोड़ा ठंडा आ जाता है, उस टाइम से अगर आप आते हैं तो आपको अच्छे से ये घूमने में मिल जाएगा। और फरवरी तक आप यहाँ पे आ सकते हैं, फरवरी के बाद मार्च में भी आ सकते हैं। मार्च के बाद फिर थोड़ा सा गर्मी बढ़ जाता है, तो यहाँ पर गर्मी जो है वो थोड़ा ज़्यादा रहता है, तो वो थोड़ा सा आपको देख के आना पड़ेगा। गर्मी से आपको अवॉइड करना होगा, गर्मी के टाइम में आप ना आए, नहीं तो आप परेशान हो जाएंगे। बस यही कुछ आपको जानकारी देना था। आपको आने के लिए ये सारा सुविधा पड़ेगा, ईजी तरीका मैंने आपको बता दिया आने का। इससे अगर आप आते हैं तो आप आराम से आ सकते हैं, कोई भी आपको दिक्कत नहीं होगा, किसी से पूछने की ज़रूरत नहीं है। सबसे पहले आपको रेलवे स्टेशन, रेलवे स्टेशन से आपको उतरना है कांटा टोली, कांटा टोली से आपको जाना है बूटी मोड़, बूटी मोड़ से ओरमांझी। बस आप आ चुके हैं इस जू में और बहुत ही शानदार जू है। इससे पहले मैंने टाटा जू, रांची का जू ये मैं अभी देख रहा हूँ, इसके बाद नंदन कानन भी मैंने देखा था, उसके बाद कोलकाता जू भी देखा था। तो बेस्ट लग रहा है ये जो जू है, अच्छा जू है, बड़ा भी है और सभी चीज़ रखा हुआ है। और अभी मुझे एक लाइन दिखाई दे रहा है यहीं से दूर से, तो मैं चलता हूँ सामने। सारा मैंने आपको इन्फॉर्मेशन दे दिया यहाँ तक आने का, तो वो लाइन मैं आपको अब दिखाता हूँ।
दोस्तों यहाँ पे एक बड़ा सा लायन है, ये देखिए मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ यहाँ से थोड़ा सा जूमिंग करके, काफ़ी बड़ा है। ये देखिए बब्बर शेर जिसको बोलते हैं, बब्बर शेर भी आपको देखने को यहाँ मिल जाएगा। एक छोटा सा दोस्तों यहाँ पे गार्डन भी बनाया गया है जो कि बहुत ही प्यारा सा लग रहा है, जिसमें एलिफेंट दो बनाया गया है, ये देखिए।
दोस्तों जू घूमने में बहुत ही शानदार है, आप इस जू को एक बार ज़रूर विजिट कीजिएगा। आप इंडिया में जहाँ भी रहते हैं एक बार रांची का जू आप ज़रूर देखिएगा, आप याद करेंगे ये जू काफ़ी ज़्यादा शानदार है, बहुत ही ज़्यादा शानदार है। मैंने अभी आधा घूमा है।
जू का मैप आधा घूमने के बाद हमें मिला है, तो ये मैप अभी मैं देख लेता हूँ, ये भी आप देख लीजिए कैसे कैसे घूमना है मैं आपको बता देता हूँ। एंट्री कहाँ से हुआ था वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। अभी तो हमने कुछ भी नहीं देखा है, जहाँ से हमने घुसा था वो मैं आपको दिखाता हूँ। हमने जो एंट्री किया था यहाँ से हमने एंट्री किया है, यहाँ से हमने बर्ड्स वगैरह देखा, उसके बाद हमने टाइगर देखा, कैट देखा, अभी लाइन फॉक्स ये सारा देखा, बियर वगैरह हाइना वगैरह ये सारा कुछ अभी बचा हुआ है। और इधर फिर स्नेक हाउस देखते हुए, मंकी वगैरह देखते हुए फिर हम लोग बाहर निकल जाएंगे।
आधा घूमने के बाद दोस्तों यहाँ पे एक कैंटीन भी है जिसमें आपको सारे प्रकार का भोजन जो है वो मिल जाएगा। मेनू आप देख लीजिए, आप इसको पॉज करके जूम करके पढ़ लीजिएगा। ये मैंने आपको दे दिया है ताकि आप अगर कभी आते हैं तो आपको रेट वगैरह यहाँ से मिल जाए। इसके बाद जो मैंने आपको बब्बर शेर दिखाया था उसी टाइप का एक शेरनी है जिसको बाड़े के अंदर रखा गया है। बब्बर शेर जो था उसी का पेयर है एक तरह से देखा जाए तो ये शेरनी। चलिए अब आगे बढ़ते हैं हाइना की तरफ।
इसमें दोस्तों लकड़बग्गा है, और अगर आपको बोटिंग करना है तो बोटिंग करने के लिए ये रास्ता जाता है इस साइड, यहाँ से जाना होगा। एक लकड़बग्गा दोस्तों देखने को मिला है वहाँ अंदर, और ये पूरा बहुत बड़ा सा एरिया बनाया गया है जिसके अंदर लकड़बग्गा का ये जो है ये पूरा फेंसिंग किया गया है। इस साइड अभी एक लकड़बग्गा इसमें है। अभी मैंने दोस्तों आधा से ज़्यादा जो है पार्क को, जू को यानी घूम लिया है। इसमें बोटिंग भी कर सकते हैं। काफ़ी अच्छा पार्क लगा मुझे आधा घूमने के बाद ही, मैं आपको बता देता हूँ। इसके बाद मैं आगे चलता हूँ और आगे दिखाता हूँ कि क्या क्या है। पूरा जंगल टाइप का आपको यहाँ व्यू मिल जाएगा। यहाँ पे आप चाहें तो पिक्चर फोटोग्राफी वगैरह करवा सकते हैं। ये देखिए बहुत ही सुंदर बनाया गया है और बहुत ही अच्छा नेचर टाइप का आपको नेचुरल जो लुक है, ब्यूटी जो है वो मिल जाएगा। अभी हम दोस्तों शेर देख कर के रास्ते से आए हैं। इसके बाद जो है आगे जो देखने को मिलेगा, यहाँ पे लिखा हुआ क्रोकोडाइल, बियर और फोक्स। यहाँ पे भी एक दिखाया हुआ है, ये जो पूरा एरिया है यहाँ पे भी मैपिंग किया गया है। तो चलिए आगे देखते हैं आगे क्या क्या है। स्लॉटेड बियर देखिए दोस्तों यहाँ पे है एक, यहाँ पे हिमालय का काला भालू आपको देखने को मिलेगा। तीन पीसेस में दिखाई दे रहा है मुझे, और दो पीस जो भालू है इसमें है और तीन पीस इसमें है। ये बहुत पूरा डीप ब्लैक है। ये अलग टाइप का हिमालय का भालू जो है ये मैंने फर्स्ट टाइम देखा और गजब का दिख रहा है। ये अजीब सा इसका लुक जो है बहुत ही ज़बरदस्त है, प्योर डार्क ब्लैक। एक तो ब्लैक होता है जो कि वहाँ पे इंडियन भालू जो कि अक्सर हम लोग देखते रहते हैं, बाहर भी मदारी वाले लेके घूमता है, लेकिन ये जो हिमालय का भालू है ये देखने में काफ़ी अलग है, काफ़ी ज़्यादा अलग है। दोस्तों ये हिमालय का भालू जो है बहुत ही अच्छा लग रहा है देखने में। अगर आप यहाँ आते हैं तो आपको ये बहुत अलग सा भालू जो है देखने को मिलेगा। और इसके गले के नीचे जो है वाइट स्पॉट एक है, ये जो कि इसको डिफरेंट बनाता है। हिमालय के भालू का जो ये पहचान है, ये देखिए आ चुका है एक पानी में और एक बाहर है, दो उधर है और दो उधर है, यानी इसमें टोटल छः पीस मुझे दिखाई दे रहा है। हो सकता है दो चार पीस और भी हो, क्योंकि ये गुफा जैसा जो है इसके अंदर और भी भालू हो सकता है। यहाँ पे आपको पीने का पानी और टॉयलेट जेंट्स लेडीज़ दोनों का ये मिल जाएगा। ये बियर जहाँ था मैंने दिखाया, ठीक इसके सामने ही है। एक मगरमच्छ इसमें है दोस्तों और एक मगरमच्छ जो है वो इसमें है। दो बनाया हुआ है मगरमच्छ, ये दोनों साइड में है। सफ़ेद कृष्ण मृग ब्लैक बक यहाँ पे देखेंगे दोस्तों। ये जो है पूरा बहुत बड़ा सा एरिया है और जाली के कारण ज़्यादा तो नहीं दिखा पाऊंगा मैं, लेकिन इसमें वाइट हिरन है बहुत सुंदर सुंदर। इसके अंदर काला सफ़ेद दोनों किस्म का जो है हिरन रखा गया है, जो कि देखने में काफ़ी खूबसूरत लग रहा है। आप यहाँ आएंगे तो आपको इसका मज़ा मिल जाएगा। साहिल देखिए दोस्तों, इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा मात्रा में लगभग बीस तीस साहिल जो है इसके अंदर है। और ये मैं फर्स्ट टाइम देख रहा हूँ कि इतना ज़्यादा रखा गया है क्वांटिटी में।
पूरो देखे के रहो जिंदगी में कहाँ रे भड़ुआ सब।
यहाँ नील गाय देखने को मिलेगा, ब्लैक और वाइट।
थ्री डी शो दिखाने के लिए भी यहाँ पे ऑडियो विजन सेंटर बना हुआ है, जो कि फ़िलहाल बंद है, काफ़ी दिनों से बंद है। स्टार्टिंग में थोड़ा सा चला था प्रोग्राम, उसके बाद बंद कर दिया गया इसे।
अभी देखना पानी कैसे उड़ेगा।
वो पड़े उधर देखो।
आगे मिलने के लिए। पूरा डूब गया, पूरा डूब गया। वहां मुंह खोला है। रॉकी दांत देख, दांत। उधर उधर पहुंच गया। अभी
अरे बड़ा है। शेर का नहीं, नहीं भालू।
नहीं, भालू
मार बहु बोल रहे।
कुछ करने का तो अरे अंदर वो है, उसको भी नहीं कुछ कर रहा।
अचानक देख रहा है। अभी अंदर है इसलिए नहीं तो
वो वो मारा था इसको। वो वो अंदर अंकल आंटी अंदर उसको नहीं मारा। आंटी अंदर उसको नहीं मारा। आंटी अंदर उसको नहीं मारा।
हेलो दोस्त दोस्त।
हाँ ठीक है,
अरे बाप रे।
मस्ती करने दो।
फिर लेगा।
नहीं नहीं पड़ेगा।
अरे
भारी डेंजरस।
सीधा गया। नहीं। पापा नहीं, पापा मत दो।
पकड़ लेगा वो।
तीनों एक दो तीन लाइन करके बैठे हैं।
तो फोटो खींच ले।
गांधी जी का
और क्या
नहीं
काट लेगा
अभी कुछ नहीं करेगा, पकड़ लेगा।
बुरा मत देखो, बुरा मत कहो। गांधी के तीन बंदर, बुरा मत देखो, बुरा मत कहो, बुरा मत सुनो। ये कुछ नहीं कर रहा है, ये मासूम है।
चलो चलो उसको खेलने मासूमियत ऐसे नाखून मार नाखून मार देगा।
नमन नहीं, अबे चलो चलो, सूंघ रहा है लग रहा है इसको कुछ मिल रहा है। चलो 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 चलो,
थप्पड़ बहुत तगड़ा मारता है बंदर, ये भी याद रखना।
दोस्तों मैंने कोशिश किया पार्क का हर एक एनिमल आपको दिखाने के लिए, पूरा पार्क मैंने घूम लिया है और अब मैं आ चुका हूँ बाहर। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो थोड़ा सा भी तो वीडियो को एक लाइक दीजिएगा, चैनल पर नया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। इसी तरह के वीडियोस मैं आपके लिए लाता रहूँगा। धन्यवाद।